हलो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है हमारी चैनल में और आज एक वीडियो जिसमें हम रेपिड फायर क्वेस्टन्स देखेंगे मैं क्वेस्टन बोलूगा आंसर बताऊंगा एक्स्पिनेशन ज्यादा नहीं बताऊंगा मैं जिस वीडियो के बारें बात कर रहा हूं दे खालिस्तान फिल इंदे बैंक्स और कोटिंग फ्लूड मेटरियल्स एंड यार अप्लाइड ओवर दे सर्फेस फिंबर्स अंड मैटल्स सही आंसर इसका पेंट पेंट हम कोट करते हैं आगे देखें दे ब्लेक फिल इंदे ब्लैंक्स और नियर्ली ट्रांस्पिर्शन रिजिनियस मेट्रिय अंडे आर अप्लाइड ओवर दे पेंटे सर्फेस उसे हम कहते हैं वर्नी सेज ए फिल इन दे ब्लैंक्स इज़ शॉलिट सब्सेंज इन फाइन स्टेट ओफ डिविजन एंट फॉम्ड बल्क ओफ पैंट उसे हम कहते हैं बैस फिल इन दे ब्लैंक्स इस एन ओक्साइड उफ लीड अनिट सफ् furnव बेस फडाईट आगे पैंट्स नहीं आइस का रोic । फिलने दे ब्लेंक फोर्म दे बेस ऑफ और न पयक्स सही अंसर इसका जनरली आसे लगा देंगे इसका आउरां और्शाइड क्योंकि आइरां पेंट तो आर्रां आउक्साइड फिल इन दे ब्लेंक स्फॉर्म जा बल्क ओफ अलुमिनियूम पैंट्स सही आंसर है अलुमिनियूम पाउडर यह भी आप सही आंसर लगा देंगे कुछ क्यूशन ऐसे होते हैं जो जिसका आंसर क्यूशन में ही छिपा होता है जनरली कुछ ऐसा वड़ दिया भाव होता है दो फिल इन दे ब्लेंक सा डर लिक्विड आप ए लिक्विड शौशन विच वावट तूछ ग्रेटिटेंट्स अपहलट चिला अपने बॉह जाई पालिंजेड युच्छ इंदिन आपने इसका लिंसीड ओएल फॉर्मली फिल इन ब्लेंक वाज प्रिपेड बाइग प्रि fill-in-the-blank substance accelerate the process of dyeing तो सही आंसर है इसका dryer dye substance accelerate the process of drying fill-in-the-blank is the most reactive of dryer metals and generally regarded as a surface dryer सही आंसर है cobalt the function of fill-in-the-blank is to make the paint thin so that it can be easily applied on the surface जिसे हम कहते हैं solvent the fill-in-the-blank is inflammable evaporates rapidly and dries the oil consequently so he answer उसका turpentine the fill-in-the-blank defects is caused by the water vapor which is trapped behind the painted surface जिसे कहते हैं blistering in fill-in-the-blank defect the formation of dull patches which is occurs on the finish polish surface सही आंसर बी ब्लूम दोस्तों मैं इसके अंदर आपको explanation नहीं दे रहा हूं answer का तो आप इसे हर question पर पोज करके वीडियो को आप देख सकते हैं और आपको अच्छी यही चीज मिलेगी explanation के अंदर आगे बढ़ू the formation of soft patches on the painted surface is termed as तो इसको बोलते हैं saponification fill-in-the-blanks are specially adapted for exposed works which require frequent cleaning oil awareness तो दोस्तों यह कुछ important question थे मेरे साबसे यह सारे question आपके लिए बहुत ही important हो सकते हैं तो आप इसे देखिए अच्छी तरीके से और याद कर लीजिए जहां concept उसको समझीए और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कर लीजिए जिन्होंने भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है हमारी चैनल को और अपने आसपास सफाय का द्यान जरूर रखें क्लीन इंडिया ग्रीन इंडिया धन्यवाद एब्रिवन